जय हिंद। इस वीडियो में Sharp Investment limited कंपनी के ऊपर बात होगी। एक शानदार दमदार पेनी स्टॉक जो शायद ही कोई ऐसा नया इन्वेस्टर होगा जिसके पोर्टफोलियो में शेयर नहीं होगा, इसी के ऊपर बात होगी। एक माह से कंपनी का शेयर प्राइस नीचे की तरफ धड़ाम हो रहा था, लेकिन अब इसमें अप ट्रेंड शुरू हुआ है, अर्थात शेयर का प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है। तो सवाल ये है कि तेजी कहाँ तक देखने को मिल सकती है, कहीं ऐसा तो ना हो कि फिर से एक बार हमें चकमा दे दे और हम फंस जाएँ। तो इस वीडियो में आइए इसका analysis करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि शेयर प्राइस और कितना ऊपर जा सकता है, कब तक इसमें अप ट्रेंड ग्राफ बना रह सकता है। आइए वीडियो देखते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे कंपनी का बिजनेस मॉडल। एनबीएफ, देखिए यह जो Sharp Investment कंपनी एक एनबीएफसी कंपनी अर्थात नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। आपको पता है कि यह बैंक की तरह काम, काम करती है, अर्थात लोन वगैरह प्रोवाइड करती हैं, और साथ में यह जो कंपनी है सिक्योरिटी और stock market में trading भी करती है। काम समझ गए। अब आइए देखते हैं कंपनी का मार्केट कैप इकहत्तर करोड़, अर्थात एक पेनी स्टॉक है। इकहत्तर करोड़ मार्केट कैप ठीक है, पेनी स्टॉक में शानदार है। और शेयर प्राइस है दो रुपये पंचानवे पैसा। देखिए अप ट्रेंड में अर्थात शेयर का प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है। हाई लगा चुका है छः रुपये संतानवे पैसा का, करीब करीब सात रुपये इसको मान लीजिए, अर्थात शेयर का प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। यहीं तक आने के बाद इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हुआ, तो पिछले एक माह से लगातार नीचे की तरफ ही जा रहा था। देखिए ग्राफ में आप देखेंगे ग्यारह अक्टूबर से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था, अर्थात अप ट्रेंड ग्राफ बनना शुरू हुआ था। और ग्यारह अक्टूबर से अठारह जनवरी तक अर्थात तीन माह तक कंपनी का शेयर प्राइस लगातार ऊपर की तरफ जाता रहा। ग्यारह अक्टूबर को इस कंपनी का शेयर प्राइस सत्तर पैसा के आसपास हुआ करता था, अर्थात सत्तर पैसा से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ और आया छः रुपये संतानवे पैसा के आसपास। यहाँ तक आने के बाद इसका शेयर प्राइस नीचे की तरफ जाना शुरू हुआ, तो आप देखेंगे एक माह में करीब करीब यह स्टॉक पचास परसेंट टूट चुका था। पेनी स्टॉक कुछ ज़्यादा ही गिर जाते हैं, पचास परसेंट एक माह में टूट गया। ये अगर अच्छा स्टॉक होता तो इतना नहीं टूटता, लेकिन अब शेयर प्राइस में अप ट्रेंड ग्राफ शुरू हुआ है, तो जो लोग नुकसान में वो सोच रहे हैं कि बेच दें, और जो नए लोग इसमें investment करना चाहते हैं वो चाह रहे हैं कि अभी अपर सर्किट लग गया है तो ये ऐसा ना हो कि बहुत लंबे समय तक अपर सर्किट चलता रहे तो शेयर प्राइस बहुत अधिक बढ़ जाएगा, फिर हम बाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन मेरा दोनों तरह के लोगों से कहना है कि ना तो अभी आप बाई कीजिए और ना ही सेल कीजिए। समझिए अभी तो अपर सर्किट लगा है तो इसे भी आप बाई नहीं कर सकते। हालांकि सुबह नौ बजे के आसपास बहुत सारे लोग एमओ ऑर्डर में भी लगा के बाई कर लेते हैं, चालाक होते हैं। लेकिन मेरा कहना यह है शेयर का जो चार्ट पैटर्न है, जब तक हाइजर हाई वाला पैटर्न नहीं बनता है आप बाई मत कीजिए। अभी तो उठना शुरू हुआ, हो सकता है धड़ाम से फिर नीचे गिर जाए, तो उससे आपको क्या होगा कि अगर शेयर का प्राइस थोड़ा और ऊपर जाता है तो ज़्यादा फायदा हो जाएगा। तुरंत अभी बेच दीजिएगा तो कोई फ़ायदा ज़्यादा नहीं हो पाएगा। और सबसे पहले तो अब नीचे जाने का कोई चांस नहीं, क्योंकि देखिए आर एस आई तीस से उठना शुरू हो गया, तीस के आसपास आया था, इसके बाद अप ट्रेंड ग्राफ इसमें शुरू हो गया। अब समझिए अगर मान लीजिए शेयर का प्राइस तो इसे नीचे नहीं आना चाहिए, लेकिन नीचे आता है तो आ सकता है दो रुपये पचास पैसा के आसपास सपोर्ट लेवल है, लेकिन इसकी संभावना बहुत कम है। दूसरा सपोर्ट लेवल है दो रुपया। हो सकता है कि अगर मार्केट में उतार चढ़ाव है, रूस यूक्रेन के बीच तनाव चल रहा है तो डाउन हो सकता है, तो डाउन आएगा तो दो रुपये पचास पैसा के आसपास तक आ सकता है, इसके नीचे नहीं आएगा। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बातें समझ में आ गई होंगी। अब फंडामेंटल देखते हैं, फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रॉन्ग है। देखिए फंडामेंटल देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि इस और क्वार्टरली रिजल्ट की बेसिकली हम बात करें तो इससे ये लगता है कि कंपनी वर्तमान में कितना कार्यरत है, कितना एक्टिव है अपने कामकाज को लेकर। तो समझेंगे क्वार्टर थ्री में जो कंपनी का रिजल्ट आया है वो पिछले क्वार्टर के मुकाबले काफ़ी बेहतर आया है।
क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू जीरो जीरो था, अर्थात क्वार्टर टू में कंपनी को कुछ सेल्स नहीं हुआ था। लेकिन इस बार जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं जीरो जीरो से बढ़कर देखिए सीधे आठ लाख रुपया हो गया, अर्थात कंपनी ने एक लंबा जंप मारा है। रेवेन्यू आठ लाख का हुआ है क्वार्टर थ्री में। और बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं, तो क्वार्टर टू में प्रॉफिट नहीं हुआ था, लॉस हुआ था। तीन लाख का कंपनी को लॉस हुआ था क्वार्टर टू में। कंपनी ने उस लॉस को रिकवर करते हुए पाँच लाख का मुनाफा कमाया है क्वार्टर थ्री में। मान लीजिए तीन लाख इधर कम किया, पाँच लाख इधर बढ़ा, आठ लाख इसको कह सकते हैं कि आठ लाख का कंपनी का शुद्ध मुनाफा हुआ है, अगर इसको हम मतलब गिन के चलें तो क्वार्टर थ्री में। अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे माइनस में था और माइनस इसमें हट गया है, अर्थात अर्निंग पर शेयर में भी बेहतरी हुआ है। तो क्वार्टर थ्री के जो नतीजा है इससे तो लग रहा है कंपनी कामकाज ठीक कर रही है। इसके आगे आप देखेंगे तो रिजर्व कंपनी के पास है चार करोड़ चौदह लाख का रिजर्व। देखिए ना ज़्यादा कम बेसी नहीं होता है, कई क्वार्टर से इसी चार लाख के रेंज में ही बना हुआ है। कंपनी के ऊपर कर्जा कुछ नहीं है और कंपनी कई क्वार्टर से एकदम डेप्ट फ्री है, मतलब कर्जा बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है, ये ठीक बात है। असेट्स देखेंगे जो कंपनी की खुद की संपत्ति होती है वो उनतीस करोड़ उनचास लाख की है, लेकिन एक दिक्कत है कि असेट्स देखिए डाउन ट्रेंड में, अर्थात इसकी जो संपत्ति है धीरे धीरे कम होते जा रही है। और लियाबिलिटीज़ की बात करें, अर्थात जो संपत्ति दूसरों को लौटानी है इतने रुपए की संपत्ति, वो एक करोड़ बारह लाख का है और ये धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। मतलब ये पॉइंट बहुत गलत है कि एक तो जो बढ़ना चाहिए नहीं बढ़ रहा है और जो कम होना चाहिए वो बढ़ते जा रहा है। इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी अभी ए एस एम लिस्ट में है, अर्थात एस एम लिस्ट में सेबी इसको डाला हुआ है। एस एम लिस्ट में सेबी कब डालता है किसी कंपनी को, जब किसी कंपनी का शेयर प्राइस काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगता है, सेबी को लगता है कि इस कंपनी में मैनिपुलेशन हो रहा है तो जांच के लिए कुछ दिन तक एस एम लिस्ट में डाल देता है। इससे कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है, लेकिन एक निगेटिव माहौल फैलता है मार्केट में, तो इससे घबराना नहीं है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देखिए forty six point one one percent के, अर्थात काफ़ी शानदार है। एक तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी नहीं होती ज़्यादातर पेनी स्टॉक में, लेकिन इसमें है। पब्लिक के पास तिरपन पॉइंट आठ नौ प्रतिशत की हिस्सेदारी है। मोटा मोटी बात करें तो कंपनी फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी में जो चीज़ होना चाहिए वो है। थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत है असेट्स और लायबिलिटीज़ में, लेकिन आने वाले समय में हो सकता है कि यह भी ठीक हो जाए। अब ओवरऑल बात करें करना क्या है, तो देखिए जो नए लोग हैं इसमें investment करना चाहते हैं, मेरा मेरा सुझाव है, बाकी आपको जो मर्जी आप करना चाहें इसमें कुछ दिन रुक जाइए। अभी जब तक हाइजर हाई पैटर्न बनना शुरू नहीं हो जाता इस कंपनी में, तब तक आप इसमें नया फ्रेश एंट्री नहीं लीजिए। और जो लोग कंपनी के शेयर को बाई करके रखे हुए हैं, बेशक ठहरिए, आपको मुनाफा होगा, ज़बरदस्त मुनाफा होगा, लेकिन अभी उठना शुरू हुआ है इस शेयर का प्राइस, तुरंत मत बेच दीजिए, नहीं तो इससे ज़्यादा नहीं कमा पाइएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।